Hello learners, welcome to Edulogy. और इस वीडियो के थ्रू हम पूरा ही रिवाइज करेंगे बायोटेक्नोलॉजी को, प्रिंसिपल्स प्लस एप्लीकेशंस वाला पार्ट। तो एक वीडियो में आपका पूरा ही बायोटेक्नोलॉजी क्लियर अप हो जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं बायोटेक्नोलॉजी से। ये जो वर्ड है बायोटेक्नोलॉजी वो दिया आपका कार्ल इरेकी ने। और यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, फर्स्ट रिकॉम्बिनेंट डीएनए क्या है, ये फर्स्ट रिकॉम्बिनेंट डीएनए कैसे बना और इसके लिए क्या क्या आपको चाहिए होता है, किसने डिस्कवर करा, बस यही पूरे बायोटेक्नोलॉजी में पढ़ना है। प्रिंसिपल्स वाले पार्ट में एटलीस्ट, एप्लीकेशंस में थोड़ा डिफरेंट पढ़ते हैं। यहाँ पे फर्स्ट रिकॉम्बिनेंट डीएनए आपका बनाया Stanley Cohen and Herbert Boyer ने, और इन दोनों ने मिलके इस फर्स्ट रिकॉम्बिनेंट डीएनए को बनाया। अब किस किस चीज़ों के थ्रू इन्होंने फर्स्ट रिकॉम्बिनेंट डीएनए को बनाया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे फाइव आपके टूल्स हैं रिस्ट्रिक्शन एंजाइम बनाने के, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, which is restriction enzyme, polymerase enzyme, ligases, host organism and vector. और कभी-कभी आपसे सेपरेटली पूछ लेते हैं एक एक टूल के बारे में, ठीक है। अब यहाँ पे बात करते हैं हम रिस्ट्रिक्शन एंजाइम की कि रिस्ट्रिक्शन एंजाइम क्या होता है। ये एक तरीके का मॉलिक्यूलर सिजर है, यानी कि एक सिजर जिससे हम डीएनए के मॉलिक्यूल को एक स्पेसिफिक पोजीशन और एक स्पेसिफिक लोकेशन पे कट करते हैं। यहाँ पे रिस्ट्रिक्शन एंजाइम जो बिलोंग करता है वो बहुत बड़ी क्लास से करता है, which is nucleases. तो इसके लाइक फर्दर कैटेगराइज करा गया है न्यूक्लियेजेस क्लास को दो पार्ट्स में, which is exonuclease and endonuclease. Exonuclease जो है वो कट करता है डीएनए के मॉलिक्यूल्स पे एट their and, और जो आपका एंडोन्यूक्लियस है जो कि हम बायोटेक्नोलॉजी के अंदर सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं, क्यों ये कट करता है किसी भी डीएनए के मॉलिक्यूल को एट अ स्पेसिफिक पोजीशन, जो कि हम क्या बोलते हैं जिसे पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस। अब ये पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस क्या होता है इसे एक बार अच्छी तरीके से देख लेते हैं। तो the sequence of base pair read the same on both the DNA strands when orientation of the key reading is kept the same. यानी कि अगर मैं ये जो डीएनए का मॉलिक्यूल है जो कि डबल स्टैंडर्ड्स है, इन दोनों की पोलैरिटी, दोनों स्टैंड्स की पोलैरिटी बिल्कुल अपोजिट है, तो अगर मैं ऊपर वाले स्टैंड को रीड करूं फाइव इस टू थ्री डायरेक्शन में तो मैं बोलूँगी गटैक है। यहाँ पे अगर मैं नीचे वाले स्टैंड को फाइव इस टू डायरेक्शन में ही रीड करूँ, यानी कि ओरिएंटेशन जो है रीडिंग की वो सेम रखूँ, तो दोनों ही डायरेक्शन में मुझे क्या मिलेगा, सेम सीक्वेंस मिलेगा। तो ऐसे सीक्वेंस को हम क्या बोलते हैं, गटैक। ओके, ऐसे बहुत सारी सीक्वेंस का फॉर्मेशन कर सकते हैं आप, ये बेसिक एग्जाम्पल था। यहाँ पे इसे पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस कहते हैं, और इसी पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस को देख के एंडो जो आपका न्यूक्लियस है वो कट करता है डीएनए को एट अ स्पेसिफिक पोजीशन। अब यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स गिवन हैं आपके लिए, which is Hind second, Eco R I one, Eco R I second, जो कि कुछ रिस्ट्रिक्शन एंजाइम के एग्जाम्पल्स हैं। अब यहाँ पे हिंद सेकंड की नेमिंग कैसे करते हैं या फिर किसी भी रिस्ट्रिक्शन एंजाइम की नेमिंग कैसे होती है ये पूछ लेता है। तो देखो यहाँ पे हिंद सेकंड का जो फर्स्ट वर्ड है कैपिटल एच है, ये हमेशा कैपिटल एच ही रहेगा। ये बिलोंग कर रहा है हीमोफिलस से और I N बता रहा है इसकी स्पीशीज को, which is influenzae. Okay, so यहाँ पे हीमोफिलस इन्फ्लुएंजी से हमने इसे एक्सट्रैक्ट करा है इस रिस्ट्रिक्शन एंजाइम को, इसलिए इसका नाम स्टार्टिंग के जो फर्स्ट टू लेटर्स हैं वो हमने इसे दे दिए। नाउ डी बता रहा है इसकी स्टेनिंग को, यानी कि डार्कली स्टेन्ड है या लाइटली स्टेन्ड, तो कैपिटल डी यहाँ पे शो हो रहा है, तो यानी कि ये डार्कली स्टेन्ड है। ये जो रोमन नंबर है वो हमेशा बताता है किसी भी रिस्ट्रिक्शन एंजाइम में उसके टाइम को जब वो डिस्कवर हुआ। ओके, उसके अकॉर्डिंग किस किस नंबर के रिस्ट्रिक्शन एंजाइम डिस्कवर होते रहे उसके अकॉर्डिंग इन्होंने रोमन नंबर्स में इन नंबर्स दे दिए। पॉलीमरेज एंजाइम इतना ज़्यादा नहीं पूछता, पॉलीमराइजेशन के लिए होता है। लाइगेज जो कि दो डीएनए के जो फ्रेगमेंट्स हैं उन्हें चिपकाने के लिए होता है। Okay, just as a Fevicol काम करता है। होस्ट ऑर्गेनिज्म, होस्ट ऑर्गेनिज्म जिसमें हम एक रिकॉम्बिनेंट डीएनए भेज रहे हैं, ठीक है, वेक्टर जिसके थ्रू भेज रहे हैं। तो अभी हम सब पढ़ेंगे, छोटे छोटे टूल्स मैं आपको बता रही हूँ। देखो वेक्टर क्या होता है, आपका प्लाज्मिड भी हो सकता है, बैक्टीरियोफेज भी हो सकता है। बैक्टीरियोफेज कौन सा होता है? बैक्टीरियोफेज क्या होते हैं? ये ऐसे वायरस होते हैं जो कि इन्फेक्ट करते हैं बैक्टीरिया को। प्लाज्मिड आपका autonomously replicating circular extra chromosomal DNA है। यहाँ पे प्लाज्मिड अलग अलग होता है, लाइक बहुत इंपॉर्टेंट वाला जो प्लाज्मिड है आपके लिए वो है P B R three two two, और ये आपका फर्स्ट क्लोनिंग वेक्टर है जो कि बनाया गया 1977 में बाय बोलिवर एंड रोड्रिगुएज। ये जो P B R three two two है इसका मतलब सुन लो, पी तो आपका प्लाज्मिड को रिप्रेजेंट कर रहा है, बी रिप्रेजेंट कर रहा है आपका बोलिवर को, आर रिप्रेजेंट कर रहा है आपका रोड्रिगुएज को। ओके, इसलिए ये क्या है P B R three two two, और इसे हमने लिया है इको आई से। ओके, अब यहाँ पे बात कर लेते हैं हम कि कैसे प्रोसेस करते हैं हम पूरी ही रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी की। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, आइसोलेशन करते हैं किसी भी डीएनए का, यानी कि हमें जो डिजायरेबल डीएनए चाहिए हम उसे सिलेक्ट करते हैं, उस डिजायरेबल डीएनए फ्रेगमेंट को। अब उसमें छोटे-छोटे पार्ट्स में फ्रेगमेंट्स कर देते हैं, उसकी जो बड़ा वाला डीएनए हमें छोटे-छोटे पार्ट्स में कट कर देंगे क्योंकि हमें एक स्पेसिफिक पोजीशन वाला चाहिए। तो इसके लिए हमारे हेल्प करता है आपका tool restriction enzyme. Okay, restriction enzyme के थ्रू हम उसे बहुत छोटे-छोटे फ्रेगमेंट्स में कट कर लेते हैं। उसके बाद उन सबको उनके साइज के अकॉर्डिंग डिस्क्रिमिनेट करते हैं। ओके, सो यहाँ पे आइसोलेशन करते हैं अपने डिजायरेबल डीएनए फ्रेगमेंट का, और इसके लिए हम यूज जो करते हैं वो प्रोसेस वो है आपका इलेक्ट्रोफोरेसिस, वो भी कौन सा, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। ओके, इसके बाद हम एम्प्लीफिकेशन करते हैं बाय यूजिंग पीसीआर। पीसीआर क्या है आपका, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, अच्छी तरीके से पढ़ लेंगे एक और बार। Okay, then ligation of the DNA fragment into the vector. उसके बाद क्या करते हैं हम, वेक्टर को भी उस वेक्टर के साथ डीएनए फ्रेगमेंट को, जो हमारा डिजायरेबल डीएनए फ्रेगमेंट है उसमें जोड़ देते हैं। अब कैसे जोड़ेंगे, पहले वहां से कट तो करेंगे कोई स्पेस, जब भी तो उसके अंदर जोड़ेंगे, तो जो कट करेंगे वो हम सेम रिस्ट्रिक्शन एंजाइम के थ्रू करेंगे जब भी वो जाके ऐड होगा। फिर हम क्या करेंगे, इंसर्शन करेंगे उस रिकॉम्बिनेंट डीएनए की किसी होस्ट सेल के अंदर कल्चरिंग करेंगे और एक्सट्रैक्ट करेंगे वो डिज़ायरेबल प्रोडक्ट जो हमें चाहिए था और डाउन स्ट्रीमिंग की प्रोसेस हम मार्केट में लाइक लॉन्च कर देंगे। तो देखो यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करते हैं, ये आपका फॉरेन डीएनए है जो कि लाइक आपको जिसमें से अपना डिज़ायरेबल डीएनए फ्रेगमेंट चाहिए था, ये आपका वेक्टर है, वेक्टर प्लाज्मिड, ओके, जो कि सर्कल शेप पे होता है। अब यहाँ पे हमने दोनों को ही सेम रिस्ट्रिक्शन एंजाइम से कट करवाएंगे तो कुछ ऐसी फिगर आपके सामने आ जाएगी। ये आपका डिज़ायरेबल वाला है और इससे हमने सेम रिस्ट्रिक्शन एंजाइम से कट करवाया ताकि स्टिकी एंड्स का डेवलपमेंट हो जाए। ये अटैच कर देंगे हम, ओके, और फिर क्या करेंगे, इसे हम एक होस्ट सेल में ट्रांसफ़र कर देंगे। इस होस्ट सेल, ये आपकी इकोलाई है यहाँ पे, और क्योंकि हमने इसे होस्ट सेल में ट्रांसफ़र करा है तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं ट्रांसफॉर्मेशन। अब यहाँ पे फर्दर डिवाइड करते जाएंगे और ऐसे हम बहुत सारे फॉर्मेशन कर लेंगे। अब यहाँ पे क्या होता है, ये आपका इतना इजी नहीं होता है जाना, ओके, तो इसके लिए ना हमने कम्पीटेंट बनाना पड़ता है डीएनए को। तो यहाँ पे ability to take up a foreign DNA, इसे हम क्या बोलते हैं, कॉम्पिटेंट, कॉम्पिटेंट प्रोसेस आप बोल सकते हो। तो यहाँ पे देखो क्या क्या कैसे कैसे मेथड्स आपके कॉम्पिटेंट मेथड के, फिजिकल, केमिकल आपके और डिसार्म पैथोजन करके भेज सकते हो वेक्टर को। तो देखो यहाँ पे सबसे पहले केमिकल मेथड में हम क्या करते हैं, कैल्शियम का यूज़ करते हैं, कैल्शियम डाइवेलेंट आयन का। फिर यहाँ पे दूसरा मेथड जो है वो हीट शॉक का है। हम क्या करते हैं, डीएनए को और वेक्टर को, जो आपका डिजायरेबल डीएनए और वेक्टर हो, दोनों को ही क्या करते हैं, या फिर होस्ट सेल को कॉम्पिटेंट बनाना है, उसके अंदर होस्ट सेल के अंदर भेजना है वेक्टर को, तो क्या करेंगे, होस्ट सेल को और वेक्टर को दोनों को ही क्या करेंगे, हीट शॉक देंगे, ओके। तो हीट शॉक में क्या होता है, सबसे पहले हम इसे हीटिंग, हीट करते हैं, बहुत ज़्यादा हीट करते हैं, फिर हम इसे आइस पे रख देते हैं, फिर हम इसे बहुत ज़्यादा हीट करते हैं, तो वो क्या होता है, उसकी सेल्स ओपन हो जाते हैं और वो ले लेता है। ये जो कैल्शियम डाइवेलेंट आयन है ये हम प्लांट्स में करते हैं। प्लांट्स की क्या होता है, सेल्स जो पोर्स हैं वो ओपन हो जाते हैं कैल्शियम डाइवेलेंट आयन की कंसंट्रेशन बढ़ने की वजह से, और वो सेल को ले लेता है। यहाँ पे फिजिकल मेथड में हम माइक्रो इंजेक्शन मेथड यूज़ करते हैं, यानी कि इंजेक्शंस यूज़ करेंगे, और ये जीन गन, ये हम हाई वेलोसिटी से इंजेक्ट कर देते हैं आपकी उस होस्ट सेल के अंदर वेक्टर को, ठीक है। तो ऐसे हम यूज़ करते हैं। ये मैंने चीज़ आपको अच्छी तरीके से बता दी। Then आपको ये वाला जो प्लाज्मिड का डायग्राम है P B R three two two, ये आपके एग्जाम में पूछ लेता है, फाइव मार्क्स का क्वेश्चन भी आ जाता है इसके ऊपर। तो देखो इसमें जो जो अच्छे अच्छे से आपका लेबलिंग है वो एक बार अच्छी तरीके से देख लेते हैं, which is O R I. O R I क्या है, एक स्पेसिफिक पोजीशन है, यहाँ पे ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन, जहाँ से जो डीएनए है वो रेप्लिकेट होगा इस P B R three two two के अंदर। ये ए एम पी और टी ई टी क्या है, ए एम पी है आपका एम्पीसिलिन रेजिस्टेंट और टी ई टी है आपका टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट। ये दोनों ही आपके सिलेक्टेबल मार्कर हैं जो कि बताते हैं कि सेल ट्रांसफॉर्मेशन के अंदर गया, यानी कि ऐसा तो बहुत बार होगा ना, जिस जितनी दफ़ा ये आपका अटैच नहीं होगा तो यहाँ पे ये जो दोनों चीज़ें हैं ए एम पी और टेट्रासाइक्लिन, ये आपका बताता है।
कि कोई भी सेल कॉम्पिटेंट हुआ या नहीं। तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे ये वाला डायग्राम। तो देखो यहाँ पे जैसे कि बाम एच वन है और यहाँ पे टेट्रासाइक्लिन वाला जीन था जो कि अभी हमने देखा P B R three two two में। तो हमने क्या करा, हमने कट करा रिस्ट्रिक्शन एंजाइम के थ्रू और यहाँ पे अपना डिजायरेबल जीन या डिजायरेबल डीएनए फ्रेगमेंट जो हमें लगाना है वो ऑरेंज कलर का है और ये ब्राउन कलर का हमने इसमें अटैच कर दिया, ठीक है। अभी यहाँ पे हमने क्योंकि ये वाली साइड निकाल ली है by cutting with the help of restriction enzyme, तो यहाँ पे जो टी टी वाला जीन था वो भी चला गया, ठीक है। तो अब ये टेट्रासाइक्लिन के लिए रेजिस्टेंट नहीं है, ओके। हाउएवर अब क्या हुआ, ये सेल्फ लाइगेट हो गया, तो इसके अंदर तो टी टी वाला सेल प्रेजेंट हो जाएगा, ठीक है। और ये वाला जो है जिसमें हमने अटैच कर दिया तो इसमें तो बिल्कुल ही एब्सेंट हो गया टी टी वाला जीन जो है। हाउएवर ए एम पी वाला, एम्पीसिलिन रेजिस्टेंस वाला जीन तो प्रेजेंट है क्योंकि वो इस वाली साइड पे प्रेजेंट था, ओके। सो इसलिए ये यहाँ पे प्रेजेंट है। अब बात करते हैं आगे, अब क्या होगा, यहाँ पे एक कुछ होस्ट सेल में तो जाएगा ही नहीं आपका वेक्टर, तो उसे हम क्या बोलेंगे, नॉन ट्रांसफॉर्मेंट। कुछ में चला जाएगा तो उसे हम क्या बोलेंगे, लेकिन सेल्फ लाइगेटिंग वाला, तो उसे हम क्या बोलेंगे, ट्रांसफॉर्मेंट, लेकिन नॉन रिकॉम्बिनेंट। नॉन रिकॉम्बिनेंट क्यों? क्योंकि इसमें हमारा डिजायरेबल जीन वाला फ्रेगमेंट नहीं है, इसमें है इसलिए इसे रिकॉम्बिनेंट बोलेंगे। और इन दोनों को ट्रांसफॉर्मेंट बोल रहे हैं क्योंकि इन दोनों ने वेक्टर को लिया है, ओके, ट्रांसफॉर्मेशन की प्रोसेस हुई है। अब अगर मैं दो कंटेनर लूँ, ओके, एक मैं लूँ सबसे पहले एम्पीसिलिन रेजिस्टेंट का, ओके, और एक मैं लूँ टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट का। एक एम्पीसिलिन रेजिस्टेंट का लिया है और एक टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट का लिया है। अब मैं थोड़ा सा कलर चेंज कर लेती हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे मैंने ये वाला जो सेल है ये एम्पीसिलिन रेजिस्टेंट में डाला और ये वाला सेल है ये भी एम्पीसिलिन रेजिस्टेंट में डाला। ये क्योंकि एम्पीसिलिन रेजिस्टेंट है तो ये इस वाली कंडीशन में आराम से स्टेबल रहेगा, ये भी एम्पीसिलिन रेजिस्टेंट है तो ये वाली भी इस वाली कंडीशन में आराम से स्टेबल रहेगा, ठीक है। अब क्या करते हैं, अब यहाँ पे ये जो ये वाला सेल है ये भी इसमें डालते हैं टेट्रासाइक्लिन में और ये वाला भी। अब देखो यहाँ पे टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन प्रेजेंट है तो वो इस वाले मीडियम के अंदर आराम से सर्वाइव कर पाएगा, हाउएवर इसके अंदर नहीं है तो इसकी ये खत्म हो जाएगा। तो हमें ये पता चल जाएगा इस कंडीशन में कि ये टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट नहीं है, इसी बोलते हैं इंसर्शनल इनएक्टिवेशन, राइट। सो यहाँ पे हमें ये देखने के लिए मिलती है। अब बात करते हैं आपके पीसीआर की। तो पीसीआर में तीन प्रोसेस होती है। पीसीआर से हम क्या कर सकते हैं, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन और पीपल चॉइस रिएक्शन। इसमें हम एक सिंगल जो आपका डीएनए स्ट्रैंड है उससे मल्टीपल बिलियन कॉपीज का फॉर्मेशन कर सकते हैं बहुत ही कम टाइम में, ओके। सो यहाँ पे कुछ प्रोसेस होती हैं इस पूरे ही पीसीआर की, which is denaturation, annealing, आपका और एक्सटेंशन, अब यहाँ पे जो मैंने गिवन दे रखे हैं ये आपको टेम्परेचर बहुत अच्छी तरीके से याद होने चाहिए। 95, 94 भी लिख सकते हो, 54 भी लिख सकते हो, आसपास लिख के अगर याद नहीं आ रहा है ना आपको, जैसे एग्जाम एग्जैक्ट एग्जाम के अंदर तो छोड़ के मत आना, अगर 94 याद आया तो 94 लिख देना, 50 याद आया तो 50 लिख देना, ठीक है। यहाँ पे 70 भी लिख के आओगे ना तब भी चल जाएगा, ज़रूरी नहीं है कि अगर आपको बिल्कुल एक्यूरेट याद नहीं है तो आप लिख के नहीं आओ, तो थोड़ा सा लिख के आना तो एग्जाम में थोड़े से ज़्यादा मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आपका इंपॉर्टेंट ये पूछता है वो कि टैक पॉलीमरेज क्या होता है। तो टैक पॉलीमरेज एंजाइम क्या होता है, इसे हम थर्मस एक्वेटिकस से ऑब्टेन करते हैं और ये हाई, बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर पे भी टॉलरेट कर लेता है, इसलिए हम यही वाला एंजाइम यूज़ करते हैं आपके पीसीआर के अंदर। ओके, ये आपके दो बायोरिएक्टर्स हैं जो कि अच्छे तरीके से पता होना चाहिए। देखो यहाँ पे आपको गैस बबल्स देखने के लिए मिल जाएंगे, आपको यहाँ पे एकदम फ्लैट बेस दिखाई दे रहा है, एजिटेटर आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे। ओके, ऑक्सीजन के बबल्स आपको दिखाई दे रहे हैं। हाउएवर इसमें क्या डिफरेंस है, इसमें आपको कर्व्ड बेस दिख रहा है, यहाँ पे आपको एजिटेशन का अलग दिखेगा, ठीक है। यहाँ पे आपको कोई ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल नहीं दे रखने के लिए मिल रहा है, मोटर दे रखी है यहाँ पे। तो ये आपका पीसीआर का अगेन डायग्राम जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं आपके एप्लीकेशंस की बायोटेक्नोलॉजी के अंदर। तो देखो बायोटेक्नोलॉजी के एप्लीकेशंस में सबसे ज़्यादा हम बनाते हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स। तो इसके थ्रू ऑर्गेनिजम्स का फॉर्मेशन कर रहे हैं, यानी कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी बनाएंगे, एनिमल्स भी बनाएंगे, प्लांट्स भी बनाएंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं प्लांट्स की। सो प्लांट्स को हम क्या क्यों बनाते हैं जीएमओ यानी कि जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म। सबसे पहले वो ज़्यादा से ज़्यादा एबायोटिक स्ट्रेस को कंट्रोल कर पाए, यानी कि अगर वाटर की कंडीशन अच्छी नहीं है तो उस कंडीशन पे भी वो स्टेबल रहें, अगर बहुत ज़्यादा ड्रॉफ्ट हो रहा है तो वहाँ पे भी उन्हें कोई इफेक्ट ना पड़े, पोस्ट हार्वेस्टिस जो लॉस्ट होते हैं उनसे रिड्यूस हो जाएं, ताकि जितने भी केमिकल पेस्टिसाइड्स हैं वो हम कम से कम यूज़ करें, हम सॉइल की फर्टिलिटी को अच्छे से अच्छा रखें, और टेलर मेड सेल्स यानी कि हम उसमें कोई भी अपनी हिसाब से जो न्यूट्रिशन वैल्यू इंक्रीज़ करना चाहते हैं वो हम इंक्रीज़ कर सकें with the help of biotechnology. Okay, यहाँ पे जो हमने लाइक माइक्रो ऑर्गेनिज्म या ये भी बीटी कॉटन भी आपका क्रॉप में ही आता है, प्लांट में। फिर आपका प्लांट पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट जो कि हमने रेजिस्टेंट बनाया है जिन्हें, ताकि जैसे कि टोबैको का प्लांट है, ओके, जिसे क्या हो जाता था नोट्स का फॉर्मेशन हो जाता था, तो उसे हमने पेस्ट रेजिस्टेंट बना दिया। बीटी कॉटन, इंसुलिन और जीन थेरेपी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं आपकी ट्रांसजेनिक एनिमल्स की। तो देखो ट्रांसजेनिक एनिमल्स को हम क्यों बनाते हैं, देखो सबसे ज़्यादा 95% अप्रॉक्स यहाँ पे जितने भी आपके ट्रांसजेनिक एनिमल है वो माइस होते हैं। ओके, और ये ट्रांसजेनिक एनिमल्स हम इसलिए बनाते हैं ताकि हम स्टडी कर।
कर सके की स्टडी कर सकें हम डिजीज़ की, किसी भी बायोलॉजिकल प्रोडक्ट को ऑब्टेन कर सकें, किसी भी वैक्सीन की सेफ्टी को मेजर कर सकें और केमिकल सेफ्टी को टेस्ट कर सकें, किसी भी जैसे कि आपकी कॉस्मेटिक हो या फिर कोई भी आपका केमिकल प्रोडक्ट हो। तो इसे हम अच्छी तरीके से पढ़ लेते हैं क्योंकि फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है ट्रांसजेनिक एनिमल्स के ऊपर। तो यहाँ पे ट्रांसजेनिक एनिमल्स क्या होते हैं, वो एनिमल्स जो जिनका डीएनए हम मैन्युपुलेट कर देते हैं, मैन्युपुलेट कर देते हैं मतलब थोड़ा सा हम चेंज करेंगे उनके डीएनए में, डीएनए सीक्वेंस में अपने हिसाब से, ताकि हम उनसे एक स्पेसिफिक प्रोडक्ट ऑब्टेन कर सकें। ओके, या फिर हम उसमें एक एक्स्ट्रा जीन ऐड कर देंगे, कोई भी फॉरेन जीन अपने डिज़ायर के अकॉर्डिंग, तो उन्हें हम क्या बोलते हैं, ट्रांसजेनिक एनिमल्स। यहाँ पे 95% तक जितने भी आप ट्रांसजेनिक एनिमल्स होते हैं वो सारे माइस होती है। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, नॉर्मल फिजियोलॉजी और डेवलपमेंट चेक करते हैं, जैसे कि अगर हमें स्टडी करनी है किसी भी ग्रोथ हार्मोन की, just like insulin growth hormone की, तो हम क्या करेंगे, किसी भी ट्रांसजेनिक एनिमल को अगर स्टडी करेंगे तो बहुत कम टाइम में हम बहुत सारे एक्सप्रेशंस को नोट आउट कर सकते हैं। दूसरा, हम किसी भी डिजीज़ की स्टडी कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे बहुत सारे ट्रांसजेनिक एनिमल्स हैं जिन्हें कि हम डिज़ाइन करते हैं कि उनसे हम समझ सके कि डिजीज़ कैसे डेवलप होती है और उसका ट्रीटमेंट कैसे करना है। तो यहाँ पे हमने बहुत सारे ट्रांसजेनिक मॉडल्स बनाए भी हैं कुछ डिजीज़ के, जैसे कि cystic fibrosis, cancer, rheumatoid arthritis और अल्जाइमर डिजीज़ के। यहाँ पे बायोलॉजिकल प्रोडक्ट कौन-कौन से हैं, तो देखो यहाँ पे सबसे पहले एम्फाइसीमा को ट्रीट करने के लिए जो एक बहुत इंपॉर्टेंट ह्यूमन प्रोटीन है which is alpha one antitrypsin, इसका डेवलपमेंट करा है हमने बायोटेक्नोलॉजी के थ्रू। 1997 में हमने फर्स्ट ट्रांसजेनिक काउ को डिस्कवर करा which is रोजी। और रोजी क्या करती है, जो हमें मिल्क देती है उसके अंदर ह्यूमन प्रोटीन प्रेजेंट है जो कि न्यूबॉर्न बेबी के लिए काफ़ी अच्छी है। और ये प्रोटीन क्या है, अल्फा लैक्ट एल्ब्यूमिन, और ये काफ़ी अच्छी डाइट है आपके ह्यूमन बेबीज़ के लिए as comparison to natural cow milk. ऐसी आपकी नेचुरल, अ, एक ट्रांसजेनिक गोट है जिसके अंदर हमने कोड करा है आपका TPA, it is tissue plasminogen activator. तो ये क्या, लाइक ये वाली जो गोट है जो मिल्क देगी, इसके मिल्क के अंदर क्या आएगा आपका blood clotting, clot dissolving protein. तो जिसको भी लाइक कोरोनरी थ्रोम्बोसिस है या कोई ऐसी चीज़ है तो उसके लिए ये जो ट्रांसजेनिक गोट है इसका मिल्क बहुत असेंशियल होगा। ओके, अब यहाँ पे वैक्सीन सेफ्टी, जैसे कि अगर हमें पोलियो की सेफ्टी चेक करनी है तो इसे सबसे पहले हम टेस्ट कर सकते हैं किसी भी ट्रांसजेनिक एनिमल्स पे, क्योंकि ये क्या होते हैं काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव हो जाते हैं इनके जीन्स मॉडिफाई होने के बाद। तो अगर कोई भी, अ, कुछ ऐसा केमिकल, कुछ ऐसा खराबी है तो जो हमें हमारे सेल्स को ख़राब कर सकती है, तो उनके पाँच छः साल बाद भी तो उनमें हमें वो रिजल्ट काफ़ी कम टाइम में ही देखने के लिए मिल जाता है ट्रांसजेनिक एनिमल्स के ऊपर। ओके, और ये इजी रहता है और हमारी स्टडी भी हो जाती है कि अगर हमें हमारी ह्यूमन की बॉडी को खतरा तो नहीं होगा इस वैक्सीन के थ्रू, हम उस पर स्टडी कर सकते हैं। केमिकल सेफ्टी, अ, टेस्टिंग, जितने भी आपके कॉस्मेटिक्स आइटम्स हैं पहले टेस्ट करे जाते हैं एनिमल्स के ऊपर, तब मार्केट में इन्हें लॉन्च करा जाता है। ठीक है, तो ये तो आपका ट्रांसजेनिक एनिमल्स का पार्ट हो गया जो कि फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आता है एग्जाम में। Then आपका जी ई ए सी, ये आपकी जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2000 बहुत बार आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। एग्जैक्टली uh, मुझे ईयर याद नहीं है यहाँ पे। जी ई ए सी यहाँ पे जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल जो कमेटी है ये क्या करती है, बेसिकली इसे डिज़ाइन करा गया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के थ्रू। ये हर उस जीएम ऑर्गेनिज्म पे रखती है नगर नज़र कि ये पब्लिक सेफ्टी के लिए सेफ है या नहीं। अगर वो इससे चेक होने के बाद वो जीएम ऑर्गेनिज्म तभी वो मार्केट में लॉन्च होता है। हाउएवर ऐसा पॉसिबल नहीं है कि इसके थ्रू वो पास आउट ना हो। ओके, सो सब तभी वो मार्केट में लॉन्च होगा अगर पहले उसकी चेकिंग होगी वो पब्लिक के लिए सेफ है और वैलिड है या नहीं। ओके, उसके बाद आपका जो वर्ड आते हैं वो है आपका बायोटेक्नोलॉजी और बीटी कॉटन। और बायोटेक्नोलॉजी में जो हमने मेडिसिन में हम यूज़ करते हैं इंसुलिन के लिए, मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस के लिए, जीन थेरेपी के लिए और स्टेम सेल्स टेक्नोलॉजी के लिए, इसे हम एक बार अच्छी तरीके से पढ़ लेते हैं। सो, यहाँ पे स्टार्ट करते हैं बीटी कॉटन से। तो देखो बीटी कॉटन का जो वर्ड है BT, it is Bacillus thuringiensis और ये प्रोड्यूस करता है एक प्रोटीन जो कि इंसेक्ट्स को किल कर देती है। एक स्पेसिफिक टाइप्स के इंसेक्ट को ही किल करती है, जैसे कि लेपिडोटेरेंस। लेपिडोटेरेंस में आपके टोबैको बर्ड वर्म आते हैं, आर्मी वर्म आते हैं। कॉलियोप्टेरेंस में आपके बीटल्स आते हैं, डाइप्टेरेंस में आपकी फ्लाइज और मस्कीटोज आते हैं। बेसिलस थुरिंजिनेसिस जो कि प्रोड्यूस करती है एक प्रोटीन क्रिस्टल जो कंटेन करता है आपका टॉक्सिक इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन। अब यहाँ पे इनिशियली ये जो प्रोड्यूस कर रहे हैं ना प्रोटीन, ये इनएक्टिव फॉर्म में होते हैं। जैसे ही इंसेक्ट इसे इंजेस्ट करता है और उसकी गट में प्रेजेंट एल्कलाइन मीडियम इसे क्या करता है, एक्टिव कर देता है। उसकी वजह से ये उसकी गट में, मिड गट में जाके पोर्स कर देती है उसकी एपिथेलियम सेल्स से, और क्या होता है मतलब लाइसिस हो जाती है, कटिंग हो जाती है और आ, क्या होता है अल्टीमेटली उस इंसेक्ट की डेथ हो जाती है। तो कुछ ऐसा काम करती है आपकी बीटी टॉक्स टॉक्सिन और you can say Bacillus thuringiensis. Okay, so ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आपसे पूछ लेता है। अब यहाँ पे हमने बायोटेक्नोलॉजी के through BT cotton, BT corn, BT rice, BT brinjal, BT tomato का फॉर्मेशन करा है with the help of biotechnology. अब यहाँ पे दूसरा जो मेथड है आपके लिए कि बायोटेक्नोलॉजी में हम कौन कौन सी एप्लीकेशंस यूज़ करते हैं, तो बहुत सारे हमने थेरेपिस्टिक ड्रग और जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म का डेवलपमेंट करा है। सो यहाँ पे देखो इंसुलिन जो कि इंपॉर्टेंट है। इंसुलिन देखो सबसे पहले क्या था, हमारे हम जितने भी डायबिटिक पेशेंट को जो इंसुलिन देते थे वो एक्सट्रैक्ट करते थे पेनक्रियाज से, स्लॉट जितने भी आपकी स्लॉट कैटल्स थी या फिर पिग्स से, और उनसे एक्सट्रैक्ट करके डायबिटिक पेशेंट को देते थे। अब यहाँ पे सबसे बुरी बात ये होती थी क्योंकि एक फॉरेन जीन है जो कि फॉरेन प्रोटीन है जो कि हम एक पर्सन की बॉडी में इंजेक्ट कर रहे थे, तो इससे आपको उस पर्सन को एलर्जी होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते थे और उसे कई बार काफ़ी ज़्यादा वाली एलर्जी भी हो जाती थी।
तो यहाँ पे हमने बायोटेक्नोलॉजी के थ्रू एक जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन का फॉर्मेशन करा, पर ये इतना आसान नहीं था। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इंसुलिन की स्टडी करते हैं। इंसुलिन क्या होती है, तो इंसुलिन सबसे पहले दो पॉलीपेप्टाइड चेन से मिलके बनी हुई होती है, ए और बी। ए में होते हैं 21 अमीनो एसिड और बी में होते हैं 30 अमीनो एसिड, तो टोटल हो गए आपके 51 अमीनो एसिड। लेकिन ये कौन सी अमीनो एसिड है, ये वो वाली अमीनो एसिड है जो कि मिच्योर फॉर्म में है। और ये जो अमीनो एसिड है ये आपके, ये जो ए और बी चेन है वो डाइसल्फाइड ब्रिजेस से जुड़ी हुई होती है इन मिच्योर फॉर्म, ठीक है। हाउएवर यहाँ पे जो मैमल्स है इनके अंदर जो इंसुलिन मिलती है ना, ये इमेच्योर स्टेट में मिलती है, यानी कि एक प्रो हार्मोन स्टेट में। तो इसे मिच्योर होना पड़ता है पहले, तब जाके ये ए और बी एक साथ होते हैं। तो सबसे पहले क्या होता है, जब एक प्रो इंसुलिन होती है किसी भी मैमल की बॉडी में, तो उसमें तीन चेन होती है, ए बी सी। सी वाली में कितने होते हैं, 35 अमीनो एसिड, ओके, ये अरेंज होते हैं। अब जब ये मेच्योर होती है तो सी वाला जो पेप्टाइड है ये अलग हो जाता है और सिर्फ ए बी चेन रह जाती है। तो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट और सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम जो आई इंसुलिन को बनाने में बायोटेक्नोलॉजी के थ्रू, वो ये आई कि कैसे सी वाली जो चेन है इसे अलग करा जाए, क्योंकि सी वाली जो चेन थी वो लाइक मिडिल में थी। ये वाली जो आपकी सी चेन है, ये आपकी ए चेन है, ये आपकी बी चेन है। तो यहाँ पे सी वाली जो मिडिल में थी इसे कैसे सेपरेट करा जाए ह्यूमन इंसुलिन के, इंसुलिन के अंदर, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये था। तो इसके लिए क्या हुआ, आपकी जो अमेरिकन कंपनी है एक 1983 में इली लिली, इन्होंने प्रिपेयर करे दो डीएनए के सीक्वेंस करस्पॉन्डिंग ए और बी। इन्होंने बोला कि हम क्यों ना ए और बी चेन को अलग अलग ग्रो करवाएं इकोलाई के अंदर और उससे एक्सट्रैक्ट करें ए चेन को बी चेन को, और फिर उन्हें डाइसल्फाइड ब्रिज से अटैच कर दें, तो ऐसे आपका इंसुलिन का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो देखो जैसे कि ये डायग्राम है आपका, ये आपकी बी चेन है, ये आपकी ए चेन है, ये ए हो गई, ये बी हो गई। उन्होंने बोला सी को ऐसे ही रहने दो, सी का यूज़ नहीं कर रहे हैं हम, हम क्या कर रहे हैं ए वाले को इकोलाई के अंदर ग्रो करवाएंगे, बी वाले को एक इकोलाई के अंदर ग्रो करवाएंगे और फिर डाइसल्फाइड ब्रिजेस से अटैच कर देंगे और ऐसे हमारे इंसुलिन का फॉर्मेशन हो जाएगा। और ये जो सी वाली वो तो अलग रहेगी, ठीक है। तो कुछ ऐसे करके इंसुलिन का फॉर्मेशन हुआ इली लिली के through. Then gene therapy. Gene therapy क्या होती है, ये कलेक्शन ऑफ मेथड्स हैं जो कि अलाउ करते हैं जीन करेक्शन, किसी भी लाइक डायग्नोस करते हैं हम इसके थ्रू किसी भी चाइल्ड या फिर एम्ब्रियो में जो हमने डायग्नोस करा है उसके जीन थेरेपी के थ्रू हम उसे जीन डिफेक्ट को करेक्ट करते हैं, ओके, इंसर्ट करते हैं उसके अंदर एक अच्छा जीन, एक नॉर्मल जीन, फंक्शनल जीन, ताकि ट्रीट कर सकें हम उसकी डिजीज़ को, ओके। अब यहाँ पे फर्स्ट जो आपकी जीन थेरेपी है वो हुई 1990 में एक 4 साल की बच्ची के अंदर, जिसे एडिनोसाइन डाइएमिनेज डेफिशिएंसी थी, यानी कि इस एंजाइम की डेफिशिएंसी थी उसकी बॉडी में। अब ये जो एंजाइम है ये अमी जितना भी इम्यून सिस्टम है ना उसके वर्क के लिए रिस्पॉन्सिबल रहता है, ठीक है, ये वाला एंजाइम। तो हम क्या करते थे, उस पेशेंट की बॉडी में से जितना भी ब्लड है उसे लेते थे, उसमें से लिम्फोसाइट्स जो सेल्स होती हैं उन्हें कल्चर करते थे। पूरे ब्लड को कल्चर नहीं कर रहे हैं, सिर्फ लिम्फोसाइट सेल्स को कल्चर कर रहे हैं। और फिर उसमें रेट्रोवायरस जो आपका वेक्टर है, एज अ वेक्टर हम उसमें ऐड कर देते थे आपके फंक्शनल एडिनोसिन डायमिनेज जो एंजाइम है फंक्शनल वाले। तो अब क्या होगा, कंपनसेशन हो जाएगा, जो उसकी बॉडी में डेफिशिएंसी थी या नॉन फंक्शनल थे आपके जितने भी एंजाइम थे एडिनोसिन डाइएमिनेज, अब वो फंक्शनल वाले हमने डाल दिए, तो यहाँ पे उसकी बॉडी में वो वर्क आराम से करेंगे, इम्यून सिस्टम का वर्क ग्रोथ आराम से होगी। और फिर हमने यही वाले जो लिम्फोसाइट्स है उसकी बॉडी में दोबारा से ट्रांसफ़र करवा दिए। तो यहाँ पे इस प्रोसेस से क्या होगा, उसकी बॉडी में डेफिशिएंसी जो थी जिस एंजाइम की वो नहीं होगी जीन थेरेपी के थ्रू, क्योंकि हमने बाहर से उसकी बॉडी में जीन ऐड कर दिए। ओके, लेकिन यहाँ पे जो पर्सन है उसे लाइक बार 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 चाहिए ही होगा, सब सब्सिक्वेंटली चाहिए होंगे सारे ही लाइक कल्चरिंग, क्योंकि ये क्या होगा थोड़े दिन बाद ख़राब हो जाएगी। लेकिन ये देखा गया है कि अगर हम क्या करें, Uh, if the gene isolate from marrow cells producing ADA is introduced into the cell at early embryonic stage, तो ये इसका एक परमानेंट क्योर भी हो सकता है। इस पे क्वेश्चन आया है एग्जाम में, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में, कि कौन से स्टेज पे परमानेंट क्योर हो सकता है, तो it is early embryonic stage. Okay, molecular diagnosis हम किससे करते हैं, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन से, और आपका रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से, एलिसा से, स्टेम सेल टेक्नोलॉजी से भी करते हैं। ओके, सो ये हो गया। Then आपकी जो लास्ट वर्ड है it is biopiracy, बस वो एक बार और अच्छी तरीके से पढ़ लेते हैं, then आपका ये कंप्लीट हो जाएगी पूरी ही बायोटेक्नोलॉजी। या बायोपायरेसी, बायोपायरेसी क्या है, हम अगर कोई भी लाइक इंडिविजुअल है या फिर कोई भी कंपनी जो कि किसी का भी बायो ऑर्गेनिज्म या फिर बायो रिसोर्स बिना किसी ऑथराइजेशन के यूज़ कर लेती है, तो उसे एक कंपेंसेटरी पेमेंट उसे देनी पड़ेगी, और हम इस चीज़ को क्या बोलेंगे, बायोपायरेसी। इतना ज़्यादा नॉलेज नहीं थी इंडिया को, लेकिन थोड़ा थोड़ा करके ये सारी चीज़ें हमें पता चल गई जब हमारी जो राइस है, बासमती राइस, वो हमारी उसकी पायरेसी हो गई, biopiracy. The use of bio resources by multinational and other organization without proper authorization from the country and concerned people without compensatory payment. Payment भी नहीं दी है, बताया भी नहीं है, और ऐसी किसी ने उसका बायो ऑर्गेनिज्म यूज़ कर लिया तो इसे हम बायो पायरेसी कहते हैं, यानी कि किसी भी बायो ऑर्गेनिज्म की चोरी। ओके, अब यहाँ पे माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी कोई ले सकता है, प्लांट भी ले सकता है, और कोई भी जेनेटिक मटेरियल भी लेता है। तो ऐसा कब हुआ हमारे ओराइजा सटाइवा के साथ, यानी कि रास बासमती राइसेस के साथ, और नीम और जितने भी आपके टर्मरिक है, इसे हमने इसलिए पहले ही बायोपेटेंट करवा लिया। सो I hope इस वीडियो के थ्रू आपकी हेल्प हो गई हो और आपका बायोटेक्नोलॉजी पूरा रिवाइज हो गया। तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है। Thank you for watching this video.